महान चाणक्य द्वारा रचित chanakya niti। तदहं संप्रवक्ष्यामि लोकानां हितकाम्यया येन विज्ञानमात्रेण सर्वज्ञत्व प्रपद्यते। तीन। भावार्थ, अब मैं जनहित की कामना को दृष्टिगत रखते हुए राजनीति का वह ज्ञान बतलाऊंगा जिसे मात्र जान लेने से ही व्यक्ति सर्वज्ञ, सब कुछ जानने वाला हो जाता है। व्याख्या, इस श्लोक में सर्वज्ञ शब्द की विशिष्टता है। विशिष्टता यह है कि सर्वज्ञ व्यक्ति वही होता है जो देश, काल, परिस्थितियों के अनुसार आचरण करने में निष्णात हो। चूंकि यह राजनीति से संबद्ध ग्रंथ है, अतः इस ग्रंथ का अध्ययन कर व्यक्ति राजनीति की बारीकियों को समझकर उसी में सर्वज्ञ या निष्णात हो सकता है। अर्थात ऐसा व्यक्ति कुशल राजनीतिज्ञ बन सकता है। ऐसा व्यक्ति इस नीति ग्रंथ का अनुशीलन कर राजनीतिक क्षेत्र में रहते हुए समयानुसार उचित अनुचित का विचारपूर्वक निर्णय करके अपने हित की रक्षा कर सकता है। मूर्ख शिष्योपदेशेन दुष्ट स्त्रीभरणेन दुःखितः संप्रयोगेन पंडितोऽप्यवसीदति। चार। भावार्थ, मूर्ख शिष्य को ज्ञान देने, दुष्टा या व्यभिचारिणी स्त्री का भरण पोषण करने अथवा उसे संरक्षण देने, दुखी व्यक्ति से मेल मिलाप करने से विद्वान व्यक्ति भी धर्म संकट या कष्टों से घिर जाता है। व्याख्या, चाणक्य का ऐसा मानना है कि यदि शिष्य मूढ़बुद्धि है तो उसे ज्ञान देने का कोई लाभ नहीं है, कारण कि उसकी बुद्धि में ज्ञान समाएगा ही नहीं। यदि उसने ज्ञान प्राप्त कर भी लिया तो वह दूसरों का अहित ही करेगा। बंदर और बया की कहानी सर्वविदित है जो पंचतंत्र में वर्णित है। इस कहानी में बया मूर्ख बंदर को सलाह देती है कि वह भी घर बना ले, लेकिन बंदर उसकी सलाह तो मानता नहीं बल्कि उसी का घोंसला तोड़ देता है। इसी तरह दुष्ट स्त्री का भरण पोषण, पालन पोषण करने से भी विद्वान व्यक्ति दुख को ही प्राप्त करता है। दुखी व्यक्ति से मेल मिलाप करना भी दुख का कारण है। यदि व्यक्ति संक्रामक रोग से दुखी है तो उससे मिलने जुलने पर वह रोग स्वयं को भी लग सकता है। इसी तरह जो धन न होने के कारण दुखी है तो वह हर समय धन का ही रोना रोता रहेगा। ऐसा करके वह स्वयं तो दुखी है ही, बुद्धिमान व्यक्ति को भी मानसिक वेदना पहुंचाता रहता है। अतः विद्वान व्यक्ति को इनसे दूर ही रहना हितकर है। दुष्टा भार्या षट मित्रम भरित्यश्चोत्तरदायकः ससर्पे च गृहे वासो मृत्युरेव न संशयः। पाँच।